जितने भी जती इन्सान हुई सुर्गे स्री दादा मेहर सिंग जी उने एक रचना लिखी ब्रम ग्यान से जिसमें इन्सान के जीवन का निचोड है मैं एक दने पारग में बैठ्था पाज़ पाज़ शाथ साल के बाड़क तोड़ा के ग्राउन बन रहा था वे अपने मनोरंजन में काटें खेल में चकर काटें फिर मना 18-20 साल के छोड़े देखे जो अपनी फिटनेस के चकर में बैज सरीर ठीक राखना है जोगिं कर रहे हैं फेर आजाते चारीश पलस के देखे मन मानस और और ओरतें महाँ बाइन का लीवर की प्रोब्लम होगी क्यों खाणा आजम नहीं होता है वह भी चक्कर काटें उसके बाद मन सतर प्रेशतर साल के एक बुजरग मानस और एक और देखें वह भी चक्कर काटें वो एक गाणा नहीं है जिंदगी हर कदम एक नई जंग है इतने आप इस शरीर से कुछ न कुछ काम करते रहेंगे तो ये चलता रहेगा वरना ये बैट सी आएगा उसी प्रकार से दादा मेहर सिंगियों ने बच्चे का जनम हो गया और बुजरग हो गया वहां तक का जोड दे दिया कैसे क्या रचना ले खुट्या बतार रहे मात पैता ओरे कोट मैं कभी लाबिला यो चुट्था जग का लादा जब पुर्ण मलकों कहते हैं अक बैश्याद्य करने देखे तरी माबाप उड़े हो जांगे और फेर इनका के होगा तीरा के होगा नुकर लागे मैं ना कराओं क्योंके रिशी मुन्यों ने कहा था इसको बहुरे में रखना अगर ये बार आके गरीपी देख लेगा पुखमरी देख लेगा तो सन्या सी रण दिया होए मात पैता ओरे कोट मैं कभी लाबिला यो जूता जग का नाता होए उम्र केती हो अमान स्थी महें अन्नू ना प्या तरे वाता होए मात पैता ओरे कोट मैं कभी लाबिला हो जूता जग का नाता होए उम्र केती हो अमान स्थी महें अन्नू ना प्या करवाता मात पैता और कोट मुक्रबिला स्थी उठा जग का नाता होए उम्र केती हो ंमान स्थी महें अन्नू ना प्या करवाता माद पिता और कुटम कभिला सब जुठा जक्का नाता, उमर कैद हुमानस की मन्यूना प्या करवाता, रिशी मुनी, बाते भी ये बतावे हैं, जो सबसे बड़ी तपस्या हना, वो गरस्ता अश्रम है, जो ये चोग ले रहना जागे लिए, पहली कली में, चोदरी साब ने उदहन गिया, उस सेचनाग देवत्ता का, सेचनाग ने अवतार लिया लक्षमन के रूप में, जिसकी स्याती होई, सती सलोचना के साथ, वो जती था लक्षमन, क्या बताया दादाने उसके बारे में, ये दर्मेंदर दरोगा सहाब दली पुलिस में कार्य करते हैं, जिंदरान गाउं से, और ये भी संस्कर्टी के शोकिन हैं, आई एंडी जे म्यूजिक चैनल, नहरा रागनी, नहरा फिलंस, जहल म्यूजिक चैनल की दरब से, पान्चुर पेशे, अपने भाई का माल समान करते हैं, बार बार धनेवाद हैं, धनेवाद, क्या उदहन दियार, क्या लिख्या, ये पी मलिक चैनल से, राम मलिक जी, मेरे बहुत अच्छे सुवच चिन्तक है, हमारे बड़े बाई सहाद, बहुत से हो करते हैं, मलिक सहाद, जो आज का कारेकरम रिकोर्डिंग कर रहे हैं, शावर पे से मान समान करते हैं, मलिक सहाद का दिल की गहराईयों से धनेवाद हैं, धनेवाद जी, जो शेजनाग भी जतीर हरे, जो विशनों का प्यारा था, खोर राम बन्या, एक लखन बन्या, और रूप मनों से का धारा था, और दोटा साल है, कतीरे के नेगना थे महराहता, और युद करकर है, ब्याई सलोतना, वो बदला दाया, और युद करके यही सलोतने, अर जती रहा होरे, असुर मार दिया, और जती रहा होरे, असुर मार दिया, आर ना थे खुद मर जाहाता, और युद बार दिया, असुर मार दिया, आर ना थे खुद जाहाता, वाल उमरके तो मारकी उन्नों आप्ला करा यह हमारे भाई पवन काद्यान जी के भाई भाई मनो हुई अर्याना शेना में कार्य करते हैं बड़े अजीज रागनी प्रेमी हैं तो सुर पे सिमाल समान करते हैं बार भार धनेवाद हैं यह हमारे मासे जी जोगेंदर मलिक जी बहुत अच्छे गाने वाले जब यह गाव है ना रागनी तो ताटा रनपिर वाली भीलिंग आती है सवर पे से और आशिवा देते हैं चरणों में परणाम है दिल की गहराईयों से धनेवाद हैं यह सोमी दनकड सहाब सवर पे से मान समान करते हैं बार भार धनेवाद यह मास्टर जी रोतास लाठ्थर सहाब बहुत अच्छे पीचर भी रहे हैं यह अर इव संसकर्ति का चसका लाग्या इव रागनिया में आजे मास्टर जी एक बार इनके नाम से जोड़दार दाडियों से स्वागत करें यह मनोज गाद्यान सहाब इसने कई धिबलाले परमात्मन चाहा तो छोड़ा हो जादो वह परोग्राम होगा और भाई माम मालक शोणे अर आज वो मोका आग्या और भाई ने यह जिम्मनवार का और यह सांस्कर्तिक करेकरम का करेकरम आपके बीच में रख्या इनका देल की गयराईयों से धन्यवाद दोस्यों रुप यह सिमान शिमान यह हमारे बहुत ही आजीज काड़ा सिर्पन सहाब तर्दहन जी बड़ा संयो करतें माल बार धन्यवाद यह रविन धाकरान सहाब जारसा से गुरगामा से सौर पे से मान समान करतें मार बार धन्यवाद ये मलीक रागनी चैनल बड़ाउत यूपी से हमारे बड़े वाहिसा मदन मलीक जी सवर पे से मानसमान करते हैं बार-बार धन्यवाद ये सोमी दनकर सहाथ सवर पे से मानसमान करते हैं बार-बार धन्यवाद दूसरा उदहन दिया सोद्री मेर सिंग ने बिशंप तामा का कुमार शांतनु ये नाना अंकल है अच्छा अंतिल गोत्स है तो तो गोत्मी साब बुआ पर गाले रहा है ये नाना अंतिल सहाब सोर्वे से पहने मानसमान सोर्वे से और मानसमान कुमार सांतनु किर गंडा की शाती हो जाती है जिनके आठ्वे लड़के न जनम लिया जिसका नाम था पिशंप तामा गंडा जब चली जाती है पिशंप तामा को साथ लेगी बैई ये जब विद्यामने पूर हो जाएगा तब लेके आऊँगी राजा को एक लड़की पसंद आगी कुमार सांतनु को कि मैं शादी करूँगा कुमारों की वो लड़की थी उसके घरवारों ने परस्ता उठुकरा दिया राजा उदास रह लाग्या मंतरी तबेरा पठ्या बाए पताजी उदास क्यूं है बल्या फलानी जगहे शादी की शादी मगर उन्होंने मना कर दिया उनका गरा गया बल्या बद शादी क्यों ने करते बल्या शादी आम्यों ने करते क्योंकि इस राजपाट का उत्रादी कारी तो तू होगा मारी थोरी के बालक कड़ा जांगे उड़े परतिग्या करली भी संपेता माने अक मैं आपको वचन देता हूँ इतना मैं जीवन जीऊंगा आजीवन ब्रमचारी रहूंगा शाती नहीं करूँगा राज का सुखनी बोगूँगा ऐसे ऐसे जत्ती होए दूसरे नमबर में जोदरी साथ ने क्या लखा क्या ओ शील गंगे भी जत्ती रहारे और शील गंगे भी जत्ती रहारे जो भी समता प्रमचार हरी दुनिया के महा अरूंगा पड़ क्या बड़ की ठीकल का हरी अरे अपने हथा मोद बता दी बड़े धर्रपल का हरी उत्विरान के प्राण गए होई सर्ग लोट की त्यारी अरा मने बड़ गए होई सर्ग लोट की त्यारी अरसा भी देवता फूल बगाओं या तुछ होई कंगे बहता हमरे कई़ते होमना भी दूना कराता मारे कटा योड़ फुद हमकर लिया तुछ प्रसख लिदरता हमरे कई़ते होमना भी दूना कराता ओधिके मैं से पूपता ये बंठी भाइसात सौर पे से मांसमान करते हैं बार-बार धन्यवाद ये हमारे आध्राणियों बहुत बड़े सोग चिंतक है देमा पहलवान जी प्रेंदर बाहिनारा सलमत पूरे बड़वासनी गावन नेरा बड़ा सेयो किया अपना बच्चा मान्या है बिमा पहलवान जी 500 रुपे से आशिरवाद देती है एक बड़ी जोड़दार ताड़ियों से स्वागत करें बहुत बार बार धनेवाद तीसरा उदहन दिया दादा मेर शिंग जी ने अनुमान जी का वो भी जती रहा कैसी क्या लख्यात सोरे वो हनुमान भी जती रहा वो हनुमान भी जती रहा जो जनम जती कहला होया हो जलम होया जब रोग्या सूरची देन ना लख रहने पा अरे एक हाथ पे पोड़ी उठाके सरे जीवन बूटी ल्या हो जोने की लंका भूकी यो भारी जंडे मता हो जोने की लंका भूकी यो भारी जंडे मता हानुमाने में इस दुनिया में होया हनुमाने इस दुनिया में लक्ष मन में कोण बचा था आयो मैरे कहँएएगो उमारे भी नूना ब्या कराता हानुमा दले जुनिया में व्या क्रीद गफ्राख 1 आयो मैरे कहँएगो उमारे भी नूना ब्या करांता Oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh इतना इन्शान का आखरी कली में, चोधी कली में, चोधरी साब ने के बताया? इतना जवानी का जोसर है, इतना ना थापता क्या एना है? 37-38 साल लगे, क्या एना ना थापता है? उस्ता बड़ा जयान आणा और उस्ता बड़ा गैनी ना पावाँ यह हमारे बड़े बाई साब रामपाल जी, 200 रुपे से आश्रवाद देते हैं, बार-बार धनेवाद यह पर्मा ठेकेदार जी, 200 रुपे से समान करते हैं, ठेकेदार जीओं का बार-बार धनेवाद सोधी कली में, यह अरविन मलिक जी, यूपी से सहीत कवीजाट महरसिन, बरोणा कमहेटी के एक सेवक हैं, सवर पे सेमान समान करते हैं, मलिक साहब का बार-बार धनेवाद है, धनेवाद चोधे नमबर पे क्या लेखे समय का ऐसी चीज है, जो बड़ा पलवान है, राजा को रंक बना देता है, और रंक को राजा बना देता है, लाग के खा कर दे, खा के लाग कर दे पूरण मल जब बोरे में डाल दिया जती था पूरण मल फिर भी उसकी मौसी नहीं उसके उपर बुरा लालचन लगाया परिच्चा इंसामने हरेख यूग में देनी पना है चोथे नमबर पे क्याल बतार क्याल खेर थोड़ो ओ पूरण मलका जगर सुनो तिन से साथ सगाई का हरेख पूरण मलका तोज नहीं नोणा ने दे सगाई अर पूरण मल नहें अच्चक तसरावे नोणा दे तेरा तारेख जो माद्रे के पहें जोल मकरे वां हो से माचंडारी मापेटे भाए धुल मकरे हो से माचंडारी सोरग नरकता पता उड़े सोरग नरकता पता उड़े चोड़ छंद मेर सेंग दाता पता उड़े सोरग नरकता उड़े सोरग नरकता उड़े हुआ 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 हुआ